हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल Ghar Ki Rasoi and tips में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं छेने के रसगुल्ले। इसके लिए हम डेढ़ litre dudh लिए हैं, गाय का दूध है। इसको हम गरम करने के लिए रखेंगे। चलाते हुए इसको गरम करेंगे एक उबाल आने तक। चलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे से दूध पकड़ लेगा। दूध में उबाल आ गया है, एक उबाल आ गया। अब हम इंडक्शन को बंद कर देंगे। अब दो मिनट दूध को ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। इस तरह इस तरह से कलछी से चलाएँगे, जल्दी से दूध ठंडा हो जाएगा। अब दूध थोड़ा ठंडा हो गया है। अब हम chena के पानी से chena फाड़ेंगे। इसको छान लेते हैं। हम chena को पानी पहले से स्टोर करके रखे थे, उसी से हम chena फाड़ेंगे। आप चाहे तो नींबू से भी chena फाड़ सकते हैं, विनेगर से। ये chena का पानी है, इससे हम chena फाड़ेंगे। थोड़ा थोड़ा डालते जाएँगे chena का पानी और चलाते जाएँगे दूध को। बहुत ही आसानी से chena फट जाता है। बहुत ही अच्छे chena फट के तैयार हो गए हैं। आप देख सकते हैं कितना अच्छा chena फटकर तैयार हो गया है।
बहुत ही स्पंजी छेना निकला है। अब हम थोड़ा पानी को छान कर निकाल देंगे। बहुत ज़्यादा ही पानी है क्योंकि हम छेना के पानी से छेना फाड़े थे, इसीलिए हम छान के फिर से स्टोर करके रख देंगे छेना के पानी को। आप अगर छेना नींबू या विनेगर से फाड़ते हैं तो छेना को दो पानी से धो लीजिएगा। अब थोड़ा पानी बचा है। अब हम कॉटन कपड़ा में डालकर छेना को दबाते हुए पानी निकाल लेंगे सारा। हल्के हाथ से दबाएंगे। अब हम छेना को आधा घंटा के लिए कील में लटका देंगे। आधा घंटा हमारा हो गया है। आप देख सकते हैं सारा पानी निकल गया है छेना से। देखिए बहुत ही दानादार छेना निकला है। अब हम इसको इस तरह से हाथों से मसलते हुए बिल्कुल चिकना करेंगे। बहुत ही सॉफ्ट बनाएंगे चिकना करके मसलते हुए हाथों से। चार पाँच मिनट तक मसलेंगे। अब हम उसमें एक छोटा चम्मच मैदा डाल दिए हैं। अब फिर से चार मिनट तक मसलेंगे, अच्छा से चिकना करेंगे। इधर तब तक हम चाशनी तैयार कर लेते हैं रसगुल्ले के लिए। डेढ़ कप चीनी डालेंगे। वेट में 500 ग्राम चीनी होगा। इसी कप से हम साढ़े चार कप पानी डाले हैं। अब हम गैस को ऑन कर देते हैं।
चला देते हैं चाशनी को। इधर जल्दी से हम रसगुल्ले तैयार करेंगे। बिल्कुल चिकना करना है, आटा जैसा मुलायम, नहीं तो हमारे रसगुल्ले चाशनी में जाके फट जाएँगे। अब बिल्कुल चिकना हो गया है, हाथ में भी नहीं चिपक रहा है। अब हम इसको लंबा कर देते हैं इस तरह से। अब हम छोटी-छोटी भाग में बांट देंगे। अब हम हाथ में मसलते हुए गोल गोल रसगुल्ले बनाएँगे, बिल्कुल चिकना करके। बिल्कुल क्रैक नहीं होना चाहिए रसगुल्ला में, नहीं तो रसगुल्ले हमारे चाशनी में जाके फट जाएँगे। देख सकते हैं आप कितने अच्छे रसगुल्ला गोल बन गए हैं। इसी तरह से हम सारे रसगुल्ले गोल गोल बना के तैयार कर लेंगे। इधर चाशनी हमारा तैयार हो गया है। इसमें थोड़ा इलायची डाल दिए हैं, इलायची पाउडर। आप ऐसे खड़ा इलायची भी डाल सकते हैं। इसी तरह से हम गोल गोल करके सारे रसगुल्ले तैयार कर लेंगे। चाशनी में उबाल आ गया है। अब हम एक एक करके रसगुल्ले डालेंगे चाशनी में। एक साथ सारा रसगुल्ला नहीं डालेंगे, दो चार करके डालेंगे। एक उबाल आएगा फिर दूसरा डालेंगे, नहीं तो चाशनी ठंडे हो जाने से रसगुल्ले फट जाएँगे।
बिल्कुल गैस को हाई फ्लेम में रखना है, कम नहीं करना है। कितने अच्छे से रसगुल्ले फूला फूला बन रहे हैं। अब हम इसको पाँच मिनट ढक के पकाएँगे। पाँच मिनट हमारा हो गया है। अब इसको हम दूसरे साइड पलट देते हैं। दोनों तरफ़ से पक जाएँगे। पलट देने से बहुत ही आराम से पलटना है, नहीं तो टूट सकते हैं। रसगुल्ले बहुत स्पंजी है, इसलिए बहुत ही आराम से धीरे धीरे पलटना है। अब हम फिर से पाँच मिनट तक पकाएँगे ढक के। पाँच मिनट हमारा फिर से हो गया है। रसगुल्ले बहुत ही अच्छा पक गया है। अब हम आपको एक रसगुल्ला पानी में डालकर चेक करके दिखाते हैं। रसगुल्ला हमारा बैठ गया है पानी के अंदर, तो आप समझिए कि रसगुल्ला पक गया है। इसको फिर से हम चाशनी में डाल दिए। अब हम गैस को बंद कर देते हैं। छः घंटे तक ठंडा होने देंगे, तभी रसगुल्ला सर्व करने के लिए तैयार होंगे। छः घंटा हमारा हो गया है। आप देख सकते हैं कितना अच्छे रसगुल्ला रस में तैयार हो गया है भरकर। देखिए किस तरह से रस इसमें अंदर तक गया है। फिर से रस उसमें पकड़ लेता है। दाब कर दिखा रही हूँ मैं, देखिए बहुत ही स्पंजी रसगुल्ला बना है। आप भी अपने घर में छेने के रसगुल्ला बनाइए और एंजॉय कीजिए। Thank you friends. अगर आप हमारे चैनल में नए आए हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। Okay, bye.